Hello everyone, good morning, welcome again my study blog. I hope you guys are well. अभी मॉर्निंग के हो रहे हैं 4 AM और स्टार्ट करते हैं अपने मॉर्निंग के रूटीन को। तो सबसे पहले अपने बुक वगैरह को हम रख लेते हैं और आज के दिन मेरा पूरा मन था कि मैं एक वीडियो ज़रूर अपलोड करूंगी। तो सबसे पहले सभी को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। भारत को कंप्लीट 76 साल कंप्लीट हो गए आज़ादी के। तो हमारा तो एक पूरा सब्जेक्ट ही इसी पे डिपेंड है। हमारी मॉडर्न हिस्ट्री में पूरा क्या क्या कैसे हुआ, कैसे हमें आज़ादी मिली, कैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, पॉलिटी हमारा सब कुछ इसी दिन से ही रिलेटिव है। तो सभी को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे फिर से अगेन, और अपने दिन की शुरुआत करते हैं study के साथ। तो अभी स्टार्ट करेंगे अपनी फर्स्ट लॉट को। फर्स्ट लॉट में लिया एंशिएंट हिस्ट्री जो कि है 11th class की NCERT से। तो हम अभी पढ़ेंगे जैनिज्म बुद्धिज्म, और क्लास में भी जैनिज्म बुद्धिज्म के बारे में पढ़ाया जा रहा है, तो इसे थोड़ा रिवीजन हो जाएगा और जो भी पॉइंट सर ने पढ़ाए थे थोड़ा सा याद भी हो जाएंगे और कुछ नए पॉइंट जो हमें मिलेंगे उसको भी अपने नोट्स में लिख लेंगे। जो आज पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो अगर उन्हें कन्फ्यूज़न हो रहा है कि कौन सी बुक लें, NCERT की कौन सी बुक लें, तो मैंने भी कुछ दिन पहले शॉर्ट वीडियो डाला हुआ, इसमें पूरा बताया हुआ है कि NCERT की बुक हमें कैसे पढ़नी है और कौन सी पढ़नी है, तो आप वहाँ जाकर के देख सकते हैं। फर्स्ट लॉट कंप्लीट करने के बाद अभी मॉर्निंग के हो रहे हैं 6 और मैं आ गई हूँ छत पे, क्योंकि आज सुबह मैं रनिंग के लिए नहीं गई थी, सुबह पढ़ने ही बैठ गई थी। तभी थोड़ा टहलेंगे और थोड़ा एक्सरसाइज कर। चलिए आ गए हैं छत पे, तो दिखा देती हूँ छत का थोड़ा सा टूर। ये यहाँ काफ़ी ज़्यादा फूल खिले हुए, पीले रंग का फूल है, साइड में नीले रंग का फूल है। इसको अपराजिता या ब्लू टी भी आप बोल सकते हैं, जो ब्लू टी मार्केट में मिलती है उसी से बनती है। ये रहा टिकोमा का पेड़, इसके बगल में है कृष्ण कमल का फूल। कृष्ण कमल का फूल अभी नहीं खिला हुआ है क्योंकि सूरज निकलता तभी ये खिलता, सूरज अभी नहीं निकला हुआ है। ये सारे पेड़ नीचे से आए हुए हैं। तो मेरे घर पे काफ़ी ज़्यादा पेड़ हैं। और ये देखिए मोर जा रहा है, चिड़िया दाना चुगने आया था, चिड़िया नहीं थी तो ये दाना चुगने चले आया था। तो जब ये बहुत ज़्यादा डरते हैं, पास नहीं आते, जब इनको देखो तो भाग जाते हैं। तो अभी मैं आ गई हूँ नीचे और पीते हैं अब गर्म पानी। गर्म पानी में मैं पीती हूँ मॉर्निंग में त्रिफला। तो अपना पानी लेकर के नहा धो कर के आ गई हूँ रूम में। अब स्टार्ट करेंगे अपनी फिर से study. तो सुबह मैंने एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ा हुआ था, अभी हम देखते हैं, अभी पढ़ेंगे हम पॉलिटी। पॉलिटी में आज हम पढ़ेंगे अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ये चैप्टर नंबर 10 है, लक्ष्मीकांत की बुक से पढ़ेंगे। और जो भी इंपॉर्टेंट केसेस वगैरह हैं सब पे पूरा फोकस करेंगे, जो जो केसेस हुए हैं, जैसे केशवानंद भारती केसेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस है। पॉलिटी पढ़ने के बाद मेंस के क्वेश्चन भी सॉल्व करूँगी। तो आज सोचा है कि पॉलिटी के ही क्वेश्चन सॉल्व करूँगी, तो लिख लिया, मैं सोच लिया है कि आज फंडामेंटल राइट पे कुछ क्वेश्चन लिखूँगी। तो देखते हैं कैसे क्या होता है। तो अभी study करते हैं, then अपने मेंस आंसर राइटिंग करेंगे हम।
तो आप सब अभी क्या कर रहे हो 15 अगस्त के लिए? जब मैं स्कूल जाया करती थी, स्कूल कॉलेज मैंने कभी भी मिस नहीं किया। 15 अगस्त को ज़रूर जाती थी, 26 जनवरी को जाती थी। मैं हमेशा रेगुलर होता था कि मुझे जाना ही जाना है, क्योंकि अक्सर करके क्या होता था कि 15 अगस्त को बारिश होती थी। बट अभी तो कोई बुलाता ही नहीं है, जब तक कुछ लेसन कहीं नहीं हो जाएगा तो कौन पूछेगा। इसीलिए मेरा तो यही है कि पढ़ाई करो अच्छे से ताकि सिलेक्शन हो जाए और फिर स्कूल कॉलेज वाले बुलाएं, फिर से हम सेलिब्रेट करें। आप लोग जो शेयर करिएगा कि आप क्या कर रहे हो 15 अगस्त को। तो अभी तो मैं अपना झंडा निकाल करके प्रेस कर रही हूँ, क्योंकि मैं बाबा झंडे नहीं लेती, मुझे नहीं पसंद आता कि झंडे का अपमान करना। जब भी मैं इसको 15 अगस्त कुछ भी होता है इसको लगाती हूँ और फिर शाम को फिर हटा करके फिर अपने अलमारी में रख लेती हूँ। तो फिर निकाल के प्रेस कर रही हूँ, क्योंकि झंडे में बिल्कुल भी चुन्नट पसंद नहीं है। तो अब इसको प्रेस करके फिर से भैया को दे दिया, भैया अपना छत पे लगा देंगे। और मैं खाना पीना खा करके आ गई हूँ अपने current affairs और मेंस को लिखने के लिए। तो current affairs की नोट्स को करती हूँ साइड में और पहले लिखती हूँ मेंस आंसर राइटिंग, क्योंकि सुबह से उठ करके काफ़ी ज़्यादा थकान भी हो जाती है। तो मैंने जैसे आपको ऐसा कहा था कि आज पॉलिटी के ही क्वेश्चन सॉल्व करूँगी, तो सबसे पहले मैंने लिया फंडामेंटल से, तो फंडामेंटल क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, then उसके बाद हम अदर क्वेश्चन देखेंगे। जो भी लोग भारत में रहते हैं सभी को अपना मौलिक अधिकार पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आप study नहीं भी कर रहे हो फिर भी अगर आपको अपने मौलिक अधिकार पता है तो आप कुछ भी ऐसा काम नहीं करोगे जो किसी दूसरे को मौलिक अधिकार को लेता है। जितने भी मॉब लिंचिंग वगैरह होते हैं, लोग दूसरों को मर्डर कर देते हैं, काफ़ी कुछ कितनी गलत गलत कामें होती हैं। अगर हमको पता हो कि नहीं ये नहीं करना चाहिए तो बिल्कुल भी नहीं होगा, कितना अच्छा देश होगा। तो अगर आप प्रिपरेशन नहीं भी कर रहे हो फिर भी आप पढ़ो, मौलिक अधिकार को जानो और जिससे भी आप मिलो, जो भी आपकी बातें सुनो उसको भी बताओ, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी होता है अपने अधिकार के बारे में जानने का। तो मेरा क्वेश्चन हो चुका है complete. अभी एक क्वेश्चन ये और एक क्वेश्चन रिट का सॉल्व करेंगे। रिट पढ़ करके मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आई थी, क्योंकि रिट अगर आप पढ़ोगे तो जितना भी अगर फंडामेंटल राइट है, सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो आर्टिकल 32 ही है। उसके अकॉर्डिंग आपको कौन से अधिकार मिलने हैं, कौन से अधिकार नहीं मिलने हैं, सब कुछ डिसाइड होता है। तो आप रिट ज़रूर पढ़ें और काफ़ी ज़्यादा मुझे मज़ा आई थी, इससे काफ़ी ज़्यादा केसेस भी हुए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट केसेस हैं इसको लिखेंगे। तो अभी मेरा हो चुका है complete. अब मैं शेयर करती हूँ आपके साथ अपना नोट्स। तो ये मेरा पॉलिटी का नोट्स है, तो पॉलिटी के नोट्स में आप देख सकते हैं मैंने पूरा ये लिखा हुआ है। ये मेरे क्लासेज से हैं, तो अभी इनकम्प्लीट हैं कुछ, मैंने अभी क्लासेस चल रही है तो पूरा नहीं लिखा हुआ है, और कुछ कुछ बीच में मैं स्पेस छोड़ देती हूँ कि मान लो कुछ छूट जाए तो वो यहाँ पर लिख लूँगी। ये मेरा है एंशिएंट हिस्ट्री के नोट्स जो कि क्लासेस चल रही हैं। तो यहाँ इसमें मैंने सेम किया है कि जो कुछ लिखा हो उसके बाद पेज छोड़ दिए हुए हैं। फिर ये मेरा है इकोनॉमी के नोट्स, तो ये भी इनकम्प्लीट हैं। और ये मेरा geography का नोट्स है। geography नोट्स में पूरा वर्ल्ड geography, इंडियन geography पूरा लिखा हुआ है। और यहाँ भी मैंने सेम चीज़ किया है कि कुछ पेजेस छोड़े हुए हैं ताकि जो भी चीज़ नए हों उसको यहाँ पे ऐड कर सकूँ, क्योंकि बाद में अलग से नोट बनाना नहीं सही लगता, एक ही नोट्स पूरे कवर हो जाएंगे अच्छे से।
तो ये अच्छे से नोट्स मेरे complete हैं पूरे। geography में थोड़ा सा एग्रीकल्चर मेरा रह गया, वरना मेरा पूरा अच्छे से complete है। अगर आपको geography में कुछ दिक्कत हो रही है आपको समझने में, या फिर आपको चाहते हो कि कोई यूट्यूब पे अच्छे टीचर मिल जाए, तो एक अगर आपको हिंदी मीडियम है तो हरीश सर हैं, तो उन्हीं से मैंने काफ़ी कुछ पढ़ा हुआ है geography में। तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी कमेंट बॉक्स में, आप वहां जा कर के देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा सर ने समझाया है, पूरा अच्छे से कवर किया। 4-5 घंटे क्लासेज और 4-5 घंटे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंडियन geography कवर कर दिया है, वर्ल्ड geography भी काफ़ी अच्छे से कवर किया है। आप वहां जाके ज़रूर देख लीजिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। तो अभी हम अपने पॉलिटी को रिवीजन करते हैं, क्योंकि रिवीजन सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे काफ़ी गर्मी भी लग रही है क्योंकि फ़ैन की हवा यहाँ नहीं आती, और थक भी गई हूँ सुबह से बैठे बैठे। तो चल के बेड पे आराम से अपना रिवीजन करते हैं। तो यहाँ बैठ के रिवीजन करेंगे। रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब मैं कोई चीज़ पढ़ती हूँ तब मुझे लगता है कि अरे मुझे सब कुछ याद हो गया है, बट कुछ देर बाद लगता है कि 95% है, 5% गया, फिर ऐसे घटते घटते 25-35 पहुँच जाता है। तो अगर आपको चाहते हो कि आपको पूरा 100% याद हो तो रिवीजन करते रहो। तो अभी हम पढ़ेंगे geography. Geography हम पढ़ेंगे दृष्टि की बुक से। तो यहाँ geography स्टार्ट करने वाली थी, बट मुझे बहुत ही नींद आ रही है। मुझे समझ में आ रहा है, मैं टहल लिया, घूम लिया, सब कुछ कर लिया, बट मेरी नींद नहीं जा रही है। तो अभी बनाएंगे अपने लिए कॉफ़ी ताकि नींद भी चली जाए और हम अच्छे से study कर सकें। तो मैं ऐसा करके चीनी छोड़ चुकी हूँ, मैं चीनी कंज्यूम की मुझे काफ़ी टाइम हो गया है, बट आज पढ़ना है और नींद आ रही है तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, पढ़ाई। तो पीते हैं कॉफ़ी। जिनको दिक्कत हो रही है current affairs के लिए, तो मैं उसका भी आज लिंक कमेंट बॉक्स में शेयर कर दूंगी, आप वहां जाकर के देख सकते हैं। तो मेरी कॉफ़ी बन चुकी है और मैं अपनी टेबल पे आकर के अपनी study को फिर से कंटिन्यू करूँगी, क्योंकि मॉर्निंग से लेकर के नाइट तक काफ़ी ज़्यादा हेडेक हो जाता है, बैठे बैठे तो काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगता है। तो अभी पापा बुला रहे हैं मुझे, पता नहीं क्यों बुला रहे हैं, चलो देखते हैं फिर आते हैं। हो सकता है पापा मेरी घड़ी की बैटरी लाए हो, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं बोल रही थी पापा से लेती हूँ, और पापा डेली करके भूल जाते हैं, बस भूलने की वजह से नहीं आ रहे थे, बट मुझे दिक्कत हो रही थी क्योंकि अगर टाइम दिखाऊँ तो कहाँ से दिखाऊँ मैं, घड़ी बीच में मैं नहीं यूज़ कर रही हूँ। तो पापा ने मेरे लिए काफ़ी सामान लाया हुआ है, मैंने बिल्कुल नहीं मंगाया था। ये पेन, पेंसिल काफ़ी कुछ लेकर के आए हैं पापा, और साथ में मेरी बैटरी भी लाए हैं, तो अपनी घड़ी में लगाएं क्योंकि देखिए बंद हो चुकी, बिल्कुल भी नहीं है इसमें बैटरी। तो अभी अपनी बैटरी लगाएंगे। मेरे पास काफ़ी ज़्यादा पेन है, देख सकते हैं इसमें पेंसिल है, शॉर्पनर है, रेज़र है, बट मेरे पास ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पेन है। तो मैं क्या करूँगी, मैंने पापा से बोला भी नहीं था, पापा पता नहीं क्यों लेके चले आए। तो कुछ पेन्स भाभी को दे दूँगी, पहले अपनी पेंसिल छीलते हैं। मेरे पास रेज़र नहीं था, सॉरी शॉर्पनर नहीं था मेरे पास। जब भी मुझे पेंसिल छीलनी होती थी मैं अपने घर के बगल में अपने कजिन से लेने जाती थी। <laughs> ये चीज़ मैं काफ़ी टाइम से कर रही थी, मेरे दिमाग में नहीं आया मैं मंगा लूँ, बस मेरा काम चल रहा था। एक दिन आती थी 4-5 पेंसिल लेकर के छील के फिर ले लेती थी, लेना शुरू कर देती थी। तो ये देख सकते हैं मेरे पास काफ़ी ज़्यादा पेन है, बट मैं इसको क्या करूँगी, तो इनको साइड में रख दूँगी, कुछ पेन भाभी को दूँगी क्योंकि भाभी भी मेरी study कर रही हैं, तो कुछ पेन उनको दे दूँगी और कुछ पेन अपने पास रखूँगी।
क्योंकि सारी नहीं दूंगी, क्योंकि ऐसी चीज़ पढ़ने वाली क्या होती है, हमारे पास कितनी भी हो जाए बट लगता है कम है। तो मेरे पेन वगैरह मेरे पूरी ये भरा हुआ है कप, बट मैं सोचती हूँ कि कोई भी मेरी एक पेन ना ले। और काफ़ी पेन तो मैंने लिख लिख के ख़त्म कर दी है, जितनी मेरी पेन है मेरे पास वो उतनी पेन मेरी ख़त्म भी हो चुकी है। घड़ी का टाइम सही करने के लिए भैया को देंगे क्योंकि मुझे भी इतना एग्जैक्ट नहीं आता है। तो आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।